नमस्कार दोस्तों, तो जितने भी लोग अपने Ayushman card बनवाने के लिए ई के वाई सी किए थे और दोस्तों आप लोग का जो ई के वाई सी था वो पेंडिंग में चला गया था। दोस्तों आज से मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बना के आप लोग को बताया था कि अगर आप लोग का पेंडिंग में चला गया है तो किन कारणों की वजह से आप लोग का कार्ड नहीं बना है और वो पेंडिंग में चला गया है। दोस्तों अगर अभी तक ने आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो के लास्ट में आप लोगों को वो वीडियो मिलेगा, वो वीडियो देख लीजिएगा। दोस्तों उससे आप लोग को कारण पता चल जाएगा कि इसी की वजह से अभी तक आप लोगों का पेंडिंग में रखा गया है। दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोग को बता दूँ, अब जितने भी लोगों का पेंडिंग में था अब धीरे-धीरे सभी का वेरीफाई होने शुरू हो गया है, क्योंकि मैं आज से 8-10 दिन पहले जितने लोगों का अपना कार्ड के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया था, ई के वाई सी किया था और पेंडिंग में चला गया था, तो दोस्तों धीरे-धीरे उन सब का वेरीफाई होने शुरू हो गया है। मेरे पास एक डिटेल्स है, मैं आप लोग को अभी शो करके भी दिखाऊंगा चेक करके। दोस्तों इनमें प्रॉब्लम यह था कि इनका जो फादर्स नेम था राशन कार्ड पे कुछ और था और aadhar card पे कुछ और था, जिसकी वजह से इनका पेंडिंग में चला गया था। दोस्तों केवल स्पेस का मात्र अलग डिफरेंस था, जिसकी वजह से इनका जो कि है वो पेंडिंग में चला गया था। लेकिन अभी फ़िलहाल आज इनका वेरीफाई कर दिया है। पूरा 8 से 10 दिन वेट करने के बाद इनका वेरीफाई किया गया है। अभी मैं आप लोग को बताता हूं कि आप लोग घर बैठे ही कैसे चेक कर सकते हैं कि आप लोग का वेरीफाई हुआ है या नहीं हुआ है, और चेक करने के बाद अगर आप लोग का कार्ड बन गया होगा तो डाउनलोड करना भी आज के इसी वीडियो में आप लोग को जानने को मिलेगा। तो स्टेटस चेक करने के लिए हम लोग चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पे। मैं जितना स्टेप कंप्यूटर के स्क्रीन पे फॉलो करूंगा दोस्तों, आप लोग चाहें तो ये सारा स्टेप आप लोग मोबाइल में भी कर सकते हैं, मोबाइल में भी आप लोग को देखने को मिल जाएगा।
को सबसे पहले इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के लिए आप लोग को गूगल में सर्च करना होगा beneficiary dash N H A dash G O V dash in. आप लिख के जैसे ही सर्च कीजिएगा आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। जो इसका ऊपर में ही जो लिंक मिल रहा है आपको सिंपली इसको ओपन कर लेना है। दोस्तों इसको ओपन करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। मैं इस पेज का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, जहां पे क्लिक करने के बाद आप डायरेक्ट इस पेज पे आ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आप लोग को सिंपली यहाँ से अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के इसमें लॉगिन हो जाना है। दोस्तों यहाँ पे आप लोग का बेनिफिशरी ही सिलेक्ट रहेगा। आप लोग के पास ऑपरेटर आईडी होगा नहीं, सीएससी जितने लोग हैं उनके पास ऑपरेटर आईडी होता है। दोस्तों आप लोग बेनिफिशरी सेलेक्ट करके और अपना नंबर डाल के इसमें लॉगिन हो जाइएगा। दोस्तों इसमें आप लोग जैसे ही लॉगिन हो जाइएगा तो यहाँ पे आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे स्कीम में PMJAY ही सेलेक्ट रहने दीजिएगा। उसके बाद अपना यहाँ से स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। साथ में ही दोस्तों सब स्कीम में PMJAY रहने दीजिएगा। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट जो भी होगा आप लोग का वो डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा।
डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से सर्च बाय में जिस भी प्रकार से आप सर्च करना चाहते हैं उस ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। मैं आधार नंबर से देखना चाहता हूँ तो सिंपली आधार नंबर पे क्लिक करके यहाँ पे दोस्तों अपना आधार नंबर फिल करने के बाद सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद दोस्तों आपका डिटेल्स खुल देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो इनका पहला डिटेल्स आपको देखने को मिल रहा है वही इनका पेंडिंग था। मैं सिक्योरिटी पर्पस की वजह से इनका नाम शो नहीं कर सकता, लेकिन यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों इनका यही पेंडिंग था। 8 से 10 दिनों के होने के बाद इनका अप्रूव किया गया। अप्रूव होने के बाद दोस्तों आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का डाउनलोड कार्ड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। डाउनलोड करने के लिए आप लोग को सिंपली इस पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर, aadhar card जिस मोबाइल नंबर से लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा और जिस नंबर को अभी डाल के इस पोर्टल पे आप लोग लॉगिन हुए हैं उस पर एक ओटीपी जाएगा। उस दोनों ओटीपी को डाल के ऑथेंटिकेट पे क्लिक करके आप लोग का कार्ड डाउनलोड हो जाएगा।
तो ऐसे करके दोस्तों आप लोग अपना चेक कर सकते हैं कि अभी कार्ड बना है या नहीं बना है। दोस्तों मेरे केस में तो 8 से 10 दिन वेट करने के बाद कार्ड अप्रूव हो गया, कार्ड बन गया। आपके केस में क्या होता है दोस्तों चेक करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो होप करते हैं दोस्तों ये वीडियो आप लोग को पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।